हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज का अपना टॉपिक है BCom part first paper second का पूर्ति की लोच यानी इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। पूर्ति की लोच के बारे में हम यह जानेंगे कि जैसे जैसे किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि होती है पूर्ति भी बढ़ जाती है, और कीमत में कमी होती है तो पूर्ति भी कम हो जाती है। यानी अगर हम इसकी परिभाषा दें तो परिभाषा के रूप में पूर्ति के नियम के अनुसार कीमत में कमी पूर्ति में कमी तथा कीमत में वृद्धि पूर्ति में वृद्धि करती है। अतः कीमत में कमी से और वृद्धि से पूर्ति में जो कमी या वृद्धि होने की प्रवृत्ति होती है उसे ही पूर्ति की लोच कहते हैं। लोच यानी इलास्टिसिटी। आप जैसे एक रबड़ बैंड होता है, उसे हम जितना खींचेंगे वो बढ़ जाएगा, छोड़ेंगे तो वो पुनः अपनी स्थिति में आ जाएगा। उसे हम इलास्टिसिटी के नाम से जानते हैं, यानी लोच के नाम से जानते हैं। जब हम पूर्ति के बारे में बात करते हैं, सप्लाई के बारे में बात करते हैं, तो सप्लाई की भी यही कंडीशन होती है कि जैसे ही उसकी किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि हो जाती है, वैसे ही हम मार्केट में देखते हैं कि सप्लाई भी किसी वस्तु की बढ़ जाती है, और जैसे जैसे कीमत में कमी होती है वस्तु की सप्लाई भी कम हो जाती है। यानी कि कीमत से उस वस्तु की सप्लाई में जो प्रभाव पड़ता है उसको हम इलास्टिसिटी कहते हैं। कमी वृद्धि के अंदर जो परिवर्तन होता है उसे इलास्टिसिटी या इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई कहते हैं, पूर्ति की लोच कहते हैं। पूर्ति की लोच को हम प्रतिशत परिवर्तन से और आनुपातिक परिवर्तन से जानते हैं। पूर्ति की लोच की श्रेणियां यानी कितनी तरह की ये होती हैं, degrees of elasticity of supply कितने तरह की होती हैं। मुख्यतः ये पांच प्रकार की होती हैं, जिसमें है पूर्णतया लोचदार पूर्ति, अत्यधिक लोचदार पूर्ति, लोचदार या इकाई के बराबर लोचदार पूर्ति, बेलोचदार या कम लोचदार पूर्ति, पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति अथवा पूर्ति की शून्य लोच, जी यहाँ बिल्कुल भी चेंजेस ना हो। इनके बारे में एक एक करके हम जान लेते हैं। पूर्णतया लोचदार पूर्ति, जब कीमत में अत्यंत सूक्ष्म परिवर्तन होने या परिवर्तन न होने पर भी सप्लाई में अत्यधिक परिवर्तन हो जाता है, तब वस्तु की पूर्ति पूर्णतः लोचदार कही जाती है।
ऐसी वस्तु की पूर्ति का यदि हम वक्र बनाते हैं तो यह समांतर क्षैतिज रेखा होती है। इसे अपरिमित लोच भी कहते हैं। वास्तविक जीवन में इस तरह का कोई उदाहरण नहीं मिलता है। यह एक कल्पना मात्र है कि एक निश्चित कीमत पर हम चाहें जितनी वस्तु की उपलब्धता करवा दें, यह एक कल्पना मात्र है। दूसरी स्थिति है हमारी अत्यधिक लोचदार पूर्ति। जब किसी वस्तु की कीमत में थोड़ा आनुपातिक परिवर्तन होने पर भी वस्तु की पूर्ति में अत्यधिक आनुपातिक परिवर्तन हो जाता है तो उसे अत्यधिक लोचदार पूर्ति कहते हैं। जैसे कि यदि किसी वस्तु की कीमत में 10% के लगभग परिवर्तन होता है और उस वस्तु की पूर्ति में 50% से भी ज़्यादा परिवर्तन आ जाए तो इसे हम कहेंगे कि पूर्ति की लोच इकाई से अधिक है, यानी कि अत्यधिक लोचदार पूर्ति है। तीसरी कंडीशन है लोचदार या इकाई के बराबर लोचदार पूर्ति। जब किसी वस्तु की पूर्ति में कीमत के समान अनुपात में परिवर्तन होता है तो वस्तु की पूर्ति या इलास्टिसिटी इकाई के बराबर होती है। यानी कि यदि कीमत में 10% का परिवर्तन हुआ है तो वस्तु की पूर्ति में भी 10% का परिवर्तन होता है, यानी कि बराबर होता है, एक अनुपात में परिवर्तन होता है, तो हम कहेंगे इकाई की लोच है, इसमें सप्लाई जो है वह है इकाई लोच के बराबर है। अगला है हमारा बेलोचदार या कम लोचदार पूर्ति। जब कीमत में आनुपातिक परिवर्तन बहुत अधिक होने पर भी पूर्ति में आनुपातिक परिवर्तन बहुत कम होता है तो उसे वस्तु की पूर्ति कम लोचदार या बेलोचदार कही जाती है। यहाँ इलास्टिसिटी एक से कम होती है। देखिए, अत्यधिक लोचदार और कम लोचदार में आप अंतर देख लीजिए। अत्यधिक लोचदार जो होती है वह इकाई से अधिक होती है और यहाँ इकाई से कम होगा ये, यानी यहाँ जो परिवर्तन हो रहा है सप्लाई के अंदर कीमत के बनिस्बत कम हो रहा है, अनुपात कम हो रहा है। और उधर जब हम अत्यधिक लोचदार की बात कर रहे थे तो वहाँ कीमत के बनिस्बत वस्तु की पूर्ति बहुत ज़्यादा परिवर्तित हो रही थी। तो इन दोनों में ये मेन डिफरेंस है, आप इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। अगला बिंदु है हमारा पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति अथवा पूर्ति की शून्य लोच। जब किसी वस्तु की कीमत में बहुत अधिक या अपरिमित परिवर्तन हो जाने पर भी वस्तु की पूर्ति में अत्यंत ही सूक्ष्म या कोई परिवर्तन नहीं होता है तो उसे पूर्णतया बेलोचदार पूर्ति कहते हैं। यहाँ पूर्ति की जो लोच है वह शून्य होती है, इलास्टिसिटी जो है हमारी जीरो के इक्वल होती है। यहाँ मतलब कितना भी कीमत में परिवर्तन क्यों ना हो, सप्लाई जो है वो है नहीं बदलती है, कोई उसमें परिवर्तन नहीं होता है। और यदि परिवर्तन होता है तो बहुत ही सूक्ष्म होता है, बहुत ही बहुत ही माइनर होता है उसमें चेंज। तो इस तरह से degree of elasticity of supply हमारी है पांच तरह की है, फाइव टाइप्स हैं इसके, और इनको आपको ध्यान में रखना है जब आप पूर्ति की लोच की बात करते हैं। चित्र के रूप में अगर हम देखें तो पहला चित्र जो हमारा है, इलास्टिसिटी जो है वह अपरिमित है हमारी, इन्फिनाइट है, यानी अनंत है हमारी, उसके बारे में बता रहा है, यानी पूर्णतया लोचदार पूर्ति की कंडीशन है। पहला डायग्राम जो है हमारा, ए डायग्राम जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर यह बताने का प्रयास किया गया है कि जो हमारी सप्लाई है वह एक निश्चित कीमत में अनंत है, चाहे जितनी मात्राएं हम खरीद सकते हैं, चाहे जितनी मात्राएं उपलब्ध है उस मार्केट के अंदर एक निश्चित कीमत में। दूसरा जो बी डायग्राम है हमारा, वह हमें ये बता रहा है कि यहाँ पे अत्यधिक लोचदार पूर्ति है, हाईली इलास्टिसिटी सप्लाई है, यानी कि यहाँ पे हम डायग्राम के अंदर देख रहे हैं कि कीमत में थोड़ा सा परिवर्तन होने पर उस वस्तु की मात्रा में अत्यधिक परिवर्तन हो जाता है, यानी कि यहाँ पे इकाई जो है तुलनात्मक रूप से अधिक है लोच। तीसरा डायग्राम जो हमें बता रहा है वह ये बता रहा है, सी डायग्राम की बात कर रहे हैं हम यहाँ, कि जितनी मांग में कीमत में जितना जितना परिवर्तन हो रहा है सेम उतना ही सप्लाई में भी परिवर्तन हो रहा है। यानी अगर टेन परसेंट कीमत में परिवर्तन हो रहा है तो टेन परसेंट ही हमारी सप्लाई में भी परिवर्तन होगा। तो ऐसी स्थिति के अंदर दोनों इक्वल होंगे, इकाई के बराबर होंगे। चौथी कंडीशन जो है डायग्राम की वह हमें ये बता रही है, यह कंडीशन जो है बेलोचदार या कम लोचदार पूर्ति की है। यानी कि यहाँ पर परिवर्तन जो हो रहा है कीमत का और सप्लाई का, वह कीमत में परिवर्तन जो है अधिक हो रहा है लेकिन सप्लाई में परिवर्तन कम हो रहा है। यहाँ पे बेलोचदार पूर्ति है। और लास्ट जो हमारा डायग्राम ई है वह हमें ये बता रहा है कि यहाँ पे कीमत में कितना भी परिवर्तन कर लें, हमारी जो पूर्ति है, जो हमारी सप्लाई है, वह फिक्स्ड है और यदि इसमें परिवर्तन भी होता है तो वह ना के बराबर होता है और ऐसी स्थिति के अंदर जो इलास्टिसिटी है हमारी वह जीरो है। तो ये हमारी पांच तरह की डिग्रीज हैं और इन डिग्रीज के बारे में आप जब भी डायग्राम बनाएंगे तो इनके बारे में आप ध्यान रखेंगे कि हमें कैसे डायग्राम बनाना है। अब बात कर।